हेलो दोस्त मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं दोबारा आपके मेरे हमारे यूट्यूब चैनल विक्ट्री लाब पर मेरा नाम है जी आरसी और दोस्त आज की यूडियो पर बात करने वाले हैं आप अगर एक यूट्यूबर है या फिर यूट्यूब स्टार्ट क खुलना चाहरे हो या कॉमेडी एजुकेशनल डैंस म्यूजिक जो भी है और आप साथ में क्या करते हो अपनी जो स्टडी है जो स्टडी से वो दोलों को मेंटेन करना भी यार यह बहुत एक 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 चैलेंजिंग टास्क है बोल सकते हो जो मैं काफी करीब धाई साल से करता हुआ रहा हूं कि 2.5 यह से करता हुआ रहा हूं और मेरी एंजिनेरिंग अभी तक ठीक ठाकी चल रही है चल रहा है मैं यह सब खेर बताना पसंद नहीं करता बट स्टिल आप कोई कोई पूचता है तो मुझे जो भी है 9.12 मेरा चल रहा है जो की ठीकी है तो आपको दोनों को मिंटेंग कैसे करते हुए चलना है इस बारे में आपसे बात करने वाला हूं इस वीडियो में सबसे बहले तो अगर आप YouTube स्टार्ट करना चाहा रहे हैं तो कौन से category पर start करना है मैं हर बार मोलते आया हूँ एक niche आपको क्या करना है select करना है niche मतलब क्या होता है niche मतलब होता है category एक category आपको select करनी है कौन से category पर आपको video बना ले है और क्योंकि category to category time requirement depend करेगा कि एक video को पूरे ready हो के आने के लिए कितना time लगता है अगर मान लो आप educational videos बना रहे है educational video या फिर आप बना रहे किस पर technical videos तो सब में time requirement अलग लगता है अगर आप बना रहे है किस पर suppose आप बना रहे है comedy videos आप बना रहे है cooking या आप suppose बना रहे है क्या व्लॉक्स या फिर आप क्या बना रहे है आप बना रहे है आप बना रहे है लाइक आ इतने सारे कुछ experiments लाइक slow mo guys होगे रहा है ना experiment channel बना रहे है तो यह बहुंग और कम मैंने channel channel category इसका आपको इसका किया कुछ lifestyle के बारे में बताते हैं लाइफ style के बारे में बताते हैं ठीक है कुछ relationship experts रहते हैं relationship experts रहते हैं तो यह कुछ basic category सब पर time requirement अलग लग लग लगता है इसके बारे में डिसक्रिस करते हैं अगर educational channel बनाना है तो यहां पर आप किस पोजिशन पर हो और आपको अपने content की कितनी knowledge है उस पर depend करता है अगर मान लो कि अगर आप कुछ पढ़ाना चाह रहे हैं पढ़ाना चाह रहे तो आपको किस-किस की जरुवत है सपोज एक whiteboard की जरुवत है just like this या फिर यह भी नहीं चाहिए तो आपको सिवे copy चाहिए और आपको क्या करना है उपर इस तरीके से camera को लखना है और नीचे क्या करना है लिखते रह रहा है लिखते रहना है तो यहां पर आपको investment अगर मैं I say investment बोलू तो investment भी बहुत कम रहेगा और growth rate भी इसका क्या होगा relatively कम रहेगा relatively slow रहेगा initially initially बट इसमें भी क्या एक catch है क्या अगर आपके पास बहुत अच्छा एक suppose rank है कोई exam के थुरू तो बहुत जल्दी आपका growth rate क्या होगा growth rate बहुत जल्दी बढ़ जाएगा इससे growth rate slow होगा लेकिन बान में क्या growth rate ग्रोथ जो rate है वो बढ़ जाएगा लेकिन बहुत टेक्निकल चनल के बात करो तो investment इसका initial investment हाई रहेगा चिक है initial investment हाई रहेगा और सारी चीज़ है growth rate इसका जो है यह डिपेंड करेगा कि आपकी कितने टेक्निकालिटी पर नॉलेज है कितना होल्ड है तो इससे growth rate टेक्निकल चैनल का मैं बोल सकता हूँ nominal रहेगा मतलब ना जादा बढ़ेगा ना जादा बढ़ते रहेगा comedy चैनल का क्या है कि investment आपका बोल सकते हो किस पे इसमें कैसा इन्वेस्टमेंट मॉनिटरी इन्वेस्टमेंट नहीं यहां पर क्या investment है यहां पर आपका इन्वेस्टमेंट कैसा इन्वेस्टमेंट है content development content जो आप लिखते हैं वो डिवलप करने में अच्छा कासा इन्वेस्टमेंट आपका यहां पर लगेगा ठीक है तो आपका पूरा वीडियो तयार होने के आने में होके आने में टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा और growth rate इन चैनल से कैसा होगा बहुत ज्यादा growth rate आपको देखने को मिलेगा तो ऐसे हम हर में discuss कर सकते हैं जैसे relationship experts है तो यहां पर क्या investment कम है कम है और यहां पर growth rate बहुत ज़्यादा है growth rate बहुत ज़्यादा है और income इनके कैसी है income इनके अच्छी कासी है लेकिन relationship expert बनने के लिए आपको क्या बहुत ज़्यादा experience चाहिए relationship के regarding यह तो अपने को पता है तो यह सब के पास नहीं होता तो य आपको time अच्छा खासा in general time जो है YouTube पे stand करने के दिए around 2-3 साल का average time ता आपको लगेगा कि आपकी channel एक ठीक ठाक position पर आ सके वही studies है तो देखो यह हर YouTuber बोलता है मैं भी बोलूगा कि YouTube क्या है कभी भी क्या हो सकता है बंद हो सकता है कभी भी आपका बंद हो सकता है लेकिन ज जो record है वो क्या रहेगा पूरे life long आपके साथ रहेगा तो मैं आपको बोलूँगा कि यह जो भी आप कर रहे हो YouTube इतने सारे initials category के बारे में बात कि इसको थोड़ा सा मतलब इसमें आप मेहनत करते रहो मेहनत अत्ती फाड़ के करनी पड़ेगी यहां पर मेहनत करते रहो ले जहां पर पढ़ाई कर रहे हो जहां पर पैसे invest कर रहे हो उसको बहुत अच्छे ते करना है आपको remaining time में आपको YouTube पे जान देना है क्योंकि YouTube आपका क्या है कभी भी बंज हो सकता है और कभी भी आपका channel को कुछ भी हो सकता है कुछ भी believe me कुछ भी तो इसको जादा दिल से यह नहीं लगाना है दिल से क्या करना है इसको लगाना है इसको बार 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 है बोलटोंकि इतने शाड़े यंग्सिठीर class 10 क्लास में है YouTube ंच्ञा यूट्यूब चानला खोलें के लिए यूटूब चैनल में आपको इसको खतम कर देना है मिन पढ़ने के ऊमर में कि आप क्या करें यूट्यूब चैनल बनाकर बैठें कुछ नहीं हो रहा है कुछ भी कुछ कर रहे हो तो यह हाल है चीक तो आपको बेसिकली इस पर ध्यान देना ए और दिनके क्योंकि आपके उमर बहुत कम है अपको बास टाइम बहुत जादा है तो आप क्या करो दिनके लगेगा तो यहां पर content आप ज्यादा quantity में नहीं दे सकते हैं यहां पर quantity में ज्यादा दे सकते हो quality आपके teaching style पर depend करेगा ची तो यहां पर आप क्या करो दो या तीन वीडियोस रेगुलर निकाल सकते हो और editing का time के आपको कम लगेगा एक अगर आपको educational channel खोलना है तो तो आप क्या कर सकते हो coaching या tuition से आके रात के मान लो 11 से 12 या एक बज़े तक आप वीडियोस बना सकते हो और वो तुरंट आप upload कर सकते हो आपको जादा कुछ य अगर आप gate कोचिंग नहीं जा रहे हो 3rd 4 semester में तो time आपको भरपूर मिलेगा तो relationship मैं relationship को बहुत जादा गलत नहीं बोलता बट still मुझे लगता है कि थोड़ा सा खुद पर invest कर लोगे क्योंकि आप आज जो हो 20 kg में वही आप रोगे या 30 kg में और यह 10 साल ही आपके पास है यह 10 साल कोई छीन लिया ने बिटा खून के आशू रोगे कुछ नहीं रहेगा हाथ में खून के आशू रोगे कुछ नहीं रहेगा हाथ में ठीक है यह 10 साल अगर चले गए तो तो मैं थोड़ा सा बोलूगा कि 20 से 30 साल के बीट में अपना hustle मार लो तो engineering के दौन के टाइम बहुत मिलता है तो आप remaining time में और आपको हर किसी को पता है कि engineering में क्या है बंदा exam time में पढ़ता है तीन बार पढ़ता है बंदा engineering में पहला क्या mid sem बोलते होगे आप कोई college में हमारे में city बोलते है जिसका internal जो रहता है mark side होता है सी दो बार होता है city one city two और दूसरा क्या होत होते तो यह तीन बार ही बंदा पढ़ता है उसके लावा कभी नहीं पढ़ता तो आपको engineering में time बहुत मिलता है तो side side hustle खड़ा करते वे चलना है और कुछ इस तरीके से आपको जितना भी मैंने point बताया investment time या फिर यह growth rate यह सब को ध्यान में रखते वे अपने को एक वीडियो को कैसे लगा नीचे comment में जरूर बताना अगर आपके कोई भी queries है सब्सक्राइब लॉग चैनल एक्स्परिमेंटिंग चैनल या lifestyle वाले चैनल या relationship अगर आप expert बनना चाहर है अगर आपके कोई queries है ता बिल्कुल मुझे अगर आप कुछी personal queries है ता इंस्टा पे प खुछ रहिए और दूसरों की help करते रहिए